हे दोस्तों, आज के प्लान की बात करें 40 बाई 40 में टोटल आपको चार बेडरूम, किचन, सीढ़ी, बीच में आँगन एरिया, फ्रंट में बरामदा, टॉयलेट बाथरूम दोनों अलग अलग इस तरीके से इस प्लान को पूरा बनाया गया है। इसका एक एक डिटेल, साइज, डायमेंशन में सब कुछ बताऊंगा, तो पूरा वीडियो आप अंत तक देखें। चैनल पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। प्लान की बात करें तो देख सकते हैं फ्रंट चालीस है, गहरान चालीस है, चालीस बाई चालीस में इस तरीके से प्लान को बनाया गया है। जिसमें कॉलम की बात करें तो पीछे चार कॉलम हो गए, फिर ये चार चार आठ, आठ दो दस, ये दो कॉलम यहाँ पे एक्स्ट्रा है, ये सीढ़ी को सपोर्ट करने के लिए दस कॉलम हो गए, दस चार चौदह, चार अठारह नंबर ऑफ कॉलम्स इसमें आपके टोटल इस तरीके से हो जाएंगे दोस्तों। मकान की अगर बात करें तो मकान की ऊंचाई यहाँ पे तीन फीट रखी गई है। इस तरीके से आप देख लीजिए, मकान की ऊंचाई आपको तीन फीट यहाँ पे मिल जाएगी। इस तरीके से इसको देख सकते हैं दोस्तों। और मकान की ऊंचाई तीन फीट रखेंगे। उसके बाद बाहर की जो दीवार है दस इंची है, अंदर की जो भी दीवार है पाँच इंची है। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, बाहर मैंने खिड़की भी लगाया है क्योंकि और भी स्पेस है क्लाइंट के पास चारों साइड, तो आप खिड़की चारों साइड आराम से लगा सकते हैं। हालांकि इस प्लान में शो नहीं किया गया है, लेकिन आप खिड़की चारों साइड लगा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए अब अंदर का डिटेल बताते हैं। यहाँ से आप एंट्री करेंगे, इसके बाद ये रहेगा आपका बरामदा एरिया, ये पूरा बरामदा है। साइज अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके बाद ये रहेगा गेस्ट रूम, इसका दरवाज़ा आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है बाहर से। यहाँ पे रहेगा मेन गेट, मेन गेट से आप एंट्री करेंगे तो पूरा अंदर आपका आंगन एरिया मिल जाएगा। और सीढ़ी यहीं पे शुरुआत में ही दिया है। शुरुआत में देने पे सीढ़ी पे फ़ायदा है कि कोई भी बाहर कभी अगर जाना चाहे तो बहुत अंदर नहीं जाना पड़ेगा उसको, इससे आपके मकान की प्राइवेसी नहीं डिस्टर्ब होगी, तो वो अपना ही सीढ़ी यूज करके फर्स्ट फ्लोर पे जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको दो बेडरूम पीछे की तरफ मिलते हैं, यहाँ ये देख सकते हैं। और इन दोनों बेडरूम के बीच में टॉयलेट एंड बाथरूम दोनों अलग अलग यहाँ पे दिए गए हैं, देख सकते हैं टॉयलेट और बाथरूम दोनों अलग अलग यहाँ पे दिए गए हैं। और ये रहा आपका तीसरा बेडरूम। तो अंदर में आपको तीन बेडरूम प्लस एक ये चार बेडरूम हो जाएगा। ये रहेगा आपका किचन, ये देख सकते हैं इस तरीके से आपका किचन है। किचन के प्लेटफॉर्म भी आप इस तरीके से देख सकते हैं दोस्तों। सीढ़ी समझ लीजिए, सीढ़ी की ऊंचाई आपकी सात इंची है, चौड़ाई तीन फीट तीन इंच है, थ्रेड जिस पे पैर पड़ेगा उसको थ्रेड बोलते हो, दस इंची है। और सीढ़ी आपका डॉग लेग में इस तरीके से बनेगा, बीच में छः इंची आपका गैप है रेलिंग वगैरह लगाने के लिए। तो ये इस तरीके से पूरा प्लान आपको यहाँ पे मिलता है। तो चलिए अब डायमेंशन की तरफ, और आपको एक एक डायमेंशन हम क्लियर करके बताते हैं कि किस साइज में हमने क्या चीज़ कैसे रखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं फ्रंट की अगर बात करें तो चालीस फीट है इस तरीके से, और इसकी लेंथ की बात करें तो चालीस फीट है। चालीस बाई चालीस में आपको ये पूरा प्लान यहाँ पे मिलता है दोस्तों। इसके बाद चौबीस फीट नौ इंची यहाँ पे जो बरामदे का साइज है इंटू दस फीट दस इंच का आपका ये बरामदे का साइज आपका दिया गया है दोस्तों। ये गेस्ट रूम की बात करें तो देख सकते हैं बारह फीट है एक्चुअली, ये बारह बाई चौदह का साइज इसका रखा गया है गेस्ट रूम का, ठीक है। अंदर आंगन की बात करें तो देख सकते हैं इस तरीके से आंगन एरिया की बात अगर की जाए तो ये चौदह फीट एक इंच इंटू तेरह फीट दो इंच का है, जो कि काफ़ी स्पेस है, स्पेस की दिक्कत आपको नहीं आएगी। इसके बाद ये वाला रूम बारह बाई चौदह का, आगे वाला जो रूम है बारह बाई चौदह का आपका रहेगा। और ये लास्ट वाला जो रूम है तेरह साढ़े तेरह फीट बाई चौदह फीट का है। बीच में आपका जो टॉयलेट बाथरूम है उसको समझ लीजिए साढ़े पाँच बाई साढ़े चार का टॉयलेट है, एंड बाथरूम भी आपका साढ़े पाँच बाई चार फीट सात इंच का इस तरीके से रहेगा दोस्तों।
ये वाला बेडरूम जो लास्ट में इस साइड भी है, ये भी आपका साढ़े तेरह बाई चौदह का है। बीच में आपका यहाँ पे जो किचन का जो साइज़ है देख सकते हैं इस तरीके से छः फीट सात इंच इंटू दस फीट में आपका किचन का साइज़ रखा गया है। और ये सीढ़ी का देख सकते हैं इस तरीके से सात फीट बाई दस फीट नौ इंच भी आपका इस तरीके से सीढ़ी का साइज है। <coughs> सॉरी, तो ये इस तरीके से पूरा प्लान आपको मिलता है। स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। तो ये प्लान या डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी कोई नक्शा बनाना है तो कांटेक्ट जरूर करें। धन्यवाद।